Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप लोग? होपफुली सारे बढ़िया होंगे। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोल देता हूं कि भाई पूरी वीडियो देखना। इस वीडियो का कॉन्टेक्स्ट बहुत बहुत बढ़िया है, अच्छा है, स्टैंड लेने वाला है। कौन-कौन स्टैंड ले रहा है, कौन नहीं ले रहा है, ये आपको सब मैं बता दूंगा। वैसे आपको थंबनेल से पता चल जाएगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और जितने भी जितने भी भाई सच का साथ देने वाले लोग हैं भाई वो वो जरूर ज्वाइन करो इस मतलब जो हमें चेन चलाने वाले हैं ना, क्योंकि भाई बहुत हो गया, अब सहा नहीं जा रहा है। तो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे Anurag Dhobal, Anurag Dhobal मतलब uk07 rider के बारे में। उस बंदे ने भाई मेहनत करी, अपना यूट्यूब चैनल खड़ा करा, अपने फैंस इकट्ठे करे, ब्रो सेना को इकट्ठा करा, जो भाई उसके लिए हर चीज़ कर रही है, है ना ब्रो सेना। बट भाई बिग बॉस में जब uk07 rider जाते हैं, लोगों को बहुत सारी उम्मीदें थी। ठीक है, हर एक इंसान एक जैसा नहीं खेलता। मैं उसके गेम प्ले को लेके भाई कोई कमेंट यहाँ पे नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि उसका अपना तरीका है, उसका अपना दिमाग है गेम खेलने के लिए। बट वहां पे जो उसके साथ ट्रीटमेंट हो रहा है ना भाई मेकर्स की तरफ से, उस पे स्टैंड लेना बनता है। क्या क्या Anurag Dhobal अकेला ऐसा कंटेस्टेंट है uk07 rider जो वहां पे कुछ नहीं कर रहा है? क्या Anurag Dhobal अकेला ऐसा कंटेस्टेंट है जो यहाँ की बात वहां कर रहा है, या जो भी जो भी कॉन्टेक्स्ट में वो लोग उसको ट्रोल करते हैं, ट्रोल करने की कोशिश करते हैं। Even Bigg Boss, even Salman Khan, जो भी आता है, सलमान खान का तो ऐसा भाई उसको जो बताया जाता है वो वो बोलता है आके, ठीक है, क्योंकि उसको पूरा देखने का टाइम नहीं मिलता कि क्या चल रहा है, क्या कॉन्टेक्स्ट चल रहा है, क्या चल रहा है। और उसके बाद भाई यहाँ पे बाहर बाहर जो यूट्यूबर्स हैं भाई उसका कोई स्टैंड नहीं लेते हैं, उल्टा भाई उसको ट्रोल करते हैं, ट्रोल करते हैं एक गाना लगा के, जोकर वाला गाना लगा के, थोड़ी सी क्लिप्स काट के जोकर वाला गाना लगा के भाई उसको इतना ज़्यादा ट्रोल करा गया है कि उसकी फैमिली और भाई उनके जो भाई हैं, है ना, कलम कलम इंक भाई हमारे भाई जो रैपर हैं, हिप हॉप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं भाई, उनके बारे में बिल्कुल भी सोचा नहीं जा रहा है। ये कहाँ से हो रहा है कहाँ से नहीं, भाई देखो सब लोग जानते हैं, बहुत अच्छे अच्छे बंदे जानते हैं। अभी Abhishek Malhan ने एक वीडियो डाला था जिसमें उसके ही मीम्स पे भाई उसने रिएक्ट कर दिया। क्यों भाई? कंटेंट की कमी हो रही थी क्या? क्यों करा? अगर तुमने रिएक्ट करा भी है तो तुम सीधा बोलो कि भाई this is this is wrong, ये होना नहीं चाहिए। आप एक मजाक बना रहे हो उस चीज का, है ना, आप आ, उस चीज को बढ़ावा दे रहे हो। आप ये भी बोल रहे हो, मतलब आपके अंदर थोड़ी सी जलन की भावना हो गई है कि भाई उसने आपको सपोर्ट नहीं करा। आपने बोला कि भाई मेरा दोस्त था वो, बट अब उसने मेरे को बिग बॉस में सपोर्ट नहीं करा था ये वो, तो मतलब आप भी उसको सपोर्ट नहीं कर रहे हो। बट इस ठीक है भाई मत करो सपोर्ट, हम मैं कोई जोर ज़बरदस्ती करके भाई सपोर्ट नहीं करवा रहा हूँ, मैं सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि जो ये रील्स चल रही हैं आप उस पर स्टैंड तो ले सकते थे ना, जैसे कि elvish yadav ने भाई यहाँ पे स्टैंड लिया है, स्टैंड लिया है। आज के व्लॉग में आप जाके देखना भाई elvish yadav का व्लॉग, उसने पूरे भाई दो से ढाई मिनट एक पूरा स्पीच दिया और अपनी मम्मी को साथ में बिठा के एक स्पीच दिया, जो कि भाई देख के ना बहुत अच्छा लगता है। एज अ फ्रेंड नहीं, एज अ एक यूट्यूबर, मतलब एक यूट्यूबर के नाते होने में मतलब वो उसको स्टैंड लेना बनता था, है ना। और मैं बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को भी बोलना चाहता हूँ कि भाई वो स्टैंड लें इस चीज़ का कि ये गलत हो रहा है uk07 rider के साथ। आफ्टर ऑल भाई वो कम्युनिटी का ही बंदा है ना, तुम लोग क्या कर रहे हो भाई। जब Abhishek Malhan गया था तो भाई सब लोग भाई करने लग गए, अरे कम्युनिटी है, कम्युनिटी है, कम्युनिटी कम्युनिटी करने लग गए थे, क्योंकि उसके पास बहुत सारा बड़ा फैन बेस था। क्या अब uk07 rider के पास बहुत सारा फैन बेस है, बट वो है ईस्ट साइड का, है ना, जो हमारा नॉर्थ ईस्ट साइड है ना भाई, उसका फैन बेस है। तो मतलब क्या हमारे जो ये सेंट्रल जोन वाले भाई जो यूट्यूबर्स हैं वो क्या सपोर्ट नहीं करेंगे क्या? वो इस चीज़ को क्या बोलेंगे कि अरे हमारा तो उधर कोई है नहीं है और हमारा कंटेंट वहाँ पे चलता नहीं है तो हम सपोर्ट नहीं करेंगे या फलाना ढिमका जो भी है, या किसी अदर कम्युनिटी के ज़्यादा लाइक्स वगैरह लेने के लिए आप आप ये सब ट्रोलिंग वगैरह झेल रहे हो या कर रहे हो या ऐसी वीडियोस बना के डाल रहे हो कि हाँ भाई ट्रोल हो रहा है तो होने दो भाई। मैं इसके अगेंस्ट भाई एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेने वाला हूं। अब वो जीते चाहे हारे चाहे कुछ भी हो भाई, I don't care about that, but मैं इस चीज में uk07 rider को भाई 110% वाली सपोर्ट करूंगा कि भाई कि ये उसके साथ गलत हो रहा है, क्योंकि भाई हर एक बंदा हर एक इंसान अपनी मेहनत से खड़ा होता है, अपनी मेहनत से अपनी फैंस की आर्मी को खड़ा करता है, ठीक है। elvish yadav ने भी भाई यही चीज बा, बा, बोली है बार बार आके कि आपको सपोर्ट करना है करो, नहीं करना है मत करो, <clears throat> बट आप ट्रोल नहीं करो, क्योंकि उसकी बाहर एक भाई लाइफ है, बाहर आएगा उसको पता चलेगा कि उसके साथ क्या हो रहा है, भाई बंदा वो डिप्रेशन में चले जाएगा। वैसे भी तुमको पता है कि uk07 rider की जो हिस्ट्री रही है वो एक थोड़ी सी वैसी वाली रही है कि थोड़ा सा मतलब वो बीमार हो गए थे काफ़ी टाइम पहले, जब वो यूट्यूबर भी नहीं थे, मेरे ख्याल से बचपन की बात है उनकी, मैंने वो पूरी स्टोरी सुनी है, क्योंकि वो देहरादून के, तो भाई मेरा भी देहरादून से काफ़ी अच्छा कनेक्शन है, क्योंकि मैं रहा हूँ भाई छः साल, तो मेरे को अच्छा लगता है भाई उनको देखना। मैं हाँ उनके व्लॉग्स भी भाई मैं फॉलो करता था पहले। elvish yadav और ये यूट्यूबर थे elvish yadav और uk07 rider, जिनको मैंने देखना स्टार्ट करा था भाई सबसे स्टार्टिंग में, ठीक है। तो मेरे को मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आ रही है कि ऐसा भी Anurag Dhobal ने बिग बॉस के अंदर क्या कर दिया है कि उसको एक जोकर का टैग दे दिया। वाई? ये बाहर से दिया गया है, अंदर से कोई टैग नहीं दिया गया है। अंदर से वो लोग ट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि, ठीक है भाई, वो एक अच्छे कंटेस्ट में भी होता है कि भाई किसी ने कोई उसको प्रेशर करता है तो लोग भाई सिंपैथी लेके बोलते हैं कि नहीं यार तुम इसको गलत बोल रहे हो, ये बंदा ऐसा नहीं है, तुम इसको गलत बोल रहे हो, ठीक है। लेकिन बाहर जो बैठे हैं ना भाई, बाहर जो बड़े बड़े धुरंधर बैठे हैं, वो लोग इस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं। बढ़ावा इस इस सेंस में दे रहे हैं कि भाई uk07 rider का जो ग्राफ है वो डाउन चले जाए, क्योंकि बहुत सारे उसके दुश्मन है भाई मोटो व्लॉग में, जो नहीं चाहते हैं कि भाई uk07 rider आगे बढ़ सके, आ, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि उसकी फैन फॉलोइंग नीचे गिर जाए, उसका किरदार खत्म करने की कोशिश हो रही है। भाई तुमको ये चीज़ क्या फैक्ट नहीं लगती है? आप मेरे को बस इतना कमेंट करके बताओ कि जो भी अनुराग के साथ हो रहा है वो अगर किसी भी एक इंसान के साथ हो, कोई भी इंसान हो, क्या वो ये सब चीज़ें झेल लेगा या उसकी फैमिली ये सब चीज़ें झेल लेगी देख के, और ये उनको लगेगा नहीं कि यार उनका डिसीजन गलत हो गया है, या उनको उनको एक शर्मिंदगी महसूस होगी कि नहीं यार हमारे बेटे को जोकर बोला जा रहा है और हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। क्या do you really think कि उनके मन में ये सब चीज़ें नहीं आ रही होंगी, जो भी ट्रोल करने वाले हैं और जो ट्रोलिंग को बढ़ावा देने वाले हैं? मैं सीधा सीधा नाम लूंगा यहाँ पे Abhishek Malhan, तुमको कोई भी ज़रूरत नहीं थी वो वीडियो बनाने की, तुम्हारे पास बहुत सारा कंटेंट है, तुम कंटेंट क्रिएटर हो, तुम अच्छी वीडियोस बनाते हो भाई अपने चैनल पे, ये सब चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। आप मीम पे, बहुत सारे मीम्स हैं यार, आप अपनी ही कम्युनिटी के बंदे को जो भी इतना बड़ा फैन बेस है जिसका, और उसको ही भाई नीचा दिखा रहे हो भाई आप उसके मीम पे रिएक्ट करके। Elvish Yadav भाई के लिए भाई मैं इस चीज़ के लिए सैल्यूट करता हूँ, क्योंकि वो स्टैंड लिया। क्यों स्टैंड लिया, किस लिए लिया भाई वो वो जाने, बट मेरे को अच्छा लगा भाई ये चीज़ देख के कि elvish yadav ने इस चीज़ का स्टैंड लिया और बहुत अच्छे से लिया, और सब लोगों को भाई स्टैंड लेना चाहिए। जो भी इस चीज़ को देखे भाई शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब आगे बढ़ाओ यार इस चीज़ को। मैं नहीं चाहता कि कोई भी बंदे को भाई ऐसे ऐसे नीचे गिराया जाए, क्योंकि बहुत गलत हो जाएगा यार। ऐसे नीचे किसी को गिराना ना भाई अच्छी बात नहीं है। और मैं बिग बॉस के ना जो मेकर्स हैं भाई उनको भी मैं बोलना चाहूँगा भाई, अगली बार से कोई यूट्यूबर तुम्हारे दरवाजे पे आएगा नहीं। तुम्हारा ये जो ओटीटी और ये सब चीज़ों का सपना है ना भाई, ये धरा का धरा रह जाएगा अगर तुम किसी यूट्यूबर के साथ ऐसी हरकतें करोगे। वहाँ पे बहुत सारे बंदे हैं जो कुछ नहीं कर रहे हैं। क्या अनुराग अके अगर अनुराग ने अपने हक की बात कर दी, अपने हक की आवाज़ उठा दी, तो तुमको वो चीज़ बुरी लग गई? सबसे मेन बात तो, सबसे मेन प्रॉब्लम यहीं से स्टार्ट हुई है कि अनुराग ने सबसे पहले ये चीज़ बोली थी कि हमको तो बहुत लास्ट में नंबर दिया जाता है और तुम उसको डांस करवाओ, तुम बाइक ला के दिखाओ और बाइक चलाओ, उसके जितनी तेज बाइक चला लो, तुम डांस का कंपटीशन करवा रहे हो नील और उसके बीच में बाइक का कंपटीशन करवा के देखो ना। तुम नील का जो प्लस पॉइंट है वो क्यों दिखा रहे हो टीवी पे, अनुराग को तुम क्यों दिखा रहे हो ऐसा टीवी पे जो चीज का उसका कंटेस्ट ही नहीं है भाई, मतलब वो कर ही नहीं सकता डांस, तो उसको डांस करा करने के लिए मजबूर किस लिए करा जा रहा है यार। This is This is very wrong भाई। मैं भाई स्ट्रांगली भाई इस चीज़ पे स्टैंड लेना चाहता हूँ भाई, सब लोग ना साथ देना इस चीज़ पे और खड़े हो जाओ भाई। और यही मौका है, यही टाइम है भाई, बिग बॉस वालों को पता चल जाना चाहिए कि हाँ भाई कम्युनिटी अभी ज़िंदा है, मरी नहीं है। elvish yadav ने बोल दिया है और elvish yadav के जितने भी भाई फैंस हैं ना, सब सपोर्ट करो भाई। ब्रोस है ना भाई, जो भी अनुराग के हैं भाई फैंस हैं, सारे के सारे सपोर्ट करो Anurag Dhobal को। और देखते हैं भाई आगे क्या होता है। गेम के बारे में हम बात नहीं करेंगे, हम जो बाहर ये ट्रोलिंग चल रही है ना इसके बारे में बात करेंगे। Thank you so much भाई वीडियो देखने के लिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि भाई लोगों तक बातें पहुँचे, लोगों को सच्चाई मालूम हो। मैं हमेशा ऐसी वीडियो बनाता रहूँगा भाई, आज से मैं सपोर्ट करूँगा भाई Anurag Dhobal को भाई सपोर्ट करूँगा, खुले में करेंगे और भाई देखते हैं फिर क्या होता है आगे। Thank you so much, take care, bye bye, love you all, yes.